Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे दो क्वेश्चंस जो CHS entrance में पूछा हुआ है। तो ये 2019 के दो क्वेश्चंस हैं, ठीक है, 2019 में पूछा था। तो ये दोनों क्वेश्चंस जो हैं थोड़ा से टफ हैं, ठीक है, मतलब क्योंकि क्लास एट्थ में आपका linear equations in two variables वाले क्वेश्चंस नहीं दिया रहता है, लेकिन ये जो क्वेश्चंस दोनों हैं ना, ये आपके linear equations in two variables के हेल्प से सॉल्व होंगे। तो ये थोड़ा सा टफ क्वेश्चंस हैं। यदि आप फिर भी इसका सोल्यूशन देखना चाहते हैं तो लगे रहिए, मैं आपको बताता हूँ कैसे सॉल्व करेंगे। ओके, तो आप समझ जाएंगे बिल्कुल कि कैसे सॉल्व करना है, मैं आपको बताता हूँ। कह रहा है कि इफ द कॉस्ट ऑफ, यदि कॉस्ट है 37 पेन्स का और 53 पेंसिल्स का टुगेदर, माने इन दोनों का जो टोटल कॉस्ट है वो दे दिया है रुपीज 320। ओके, अब कह रहा है कि while 53 pens and 37 pencils together cost rupees 400, the cost of the two pens is, मतलब यहाँ पर देखिए क्या किया है, पहली बार लिया 37 पेन्स एंड 53 पेंसिल्स, इन दोनों का टोटल कॉस्ट जो है निकाल लिया है 320 रुपीज़। फिर इनको उलट दिया, मतलब 53 पहले लिख दिया यहाँ पर, 53 पेन्स एंड 37 पेंसिल्स, इनका कॉस्ट जो है टोटल दे दिया है 400। ठीक है, तो पूछा है कि कॉस्ट ऑफ टू पेन्स, दो पेन्स का कॉस्ट कितना होगा। तो दो पेन्स का जो कॉस्ट है वो तभी निकाल सकते हैं आप जब आपको एक पेन का कॉस्ट पता हो, है कि नहीं। तो इसीलिए हम पहले पहले यहाँ पे मान लेंगे कि एक पेन का जो कॉस्ट है, one pay, one pen cost is equal to मान लेंगे कि एक्स रुपीज है, और वन पेंसिल का कॉस्ट भी मान लेंगे, वन पेंसिल का जो कॉस्ट है वो क्या है, वाई रुपीज है। यहाँ पर हम ले लेते हैं वाई रुपीज। तो अब बताइए, एक यदि पेन का कॉस्ट है एक्स रुपीज, अब हमें क्या करना है समझिए ध्यान से। अब यहाँ पर हमने ये मान लिया ना कि वन पेन का कॉस्ट जो है एक्स रुपीज है और वन पेंसिल का कॉस्ट वाई रुपीज है। तो आपको अब यहाँ पर क्या करना है, इक्वेशंस बनाना है। तो कैसे बनाएंगे दो इक्वेशंस, समझिए ध्यान से। यहाँ पर जो दिया हुआ है 37 पेन्स, तो 37 पेन्स का कॉस्ट कितना हो जाएगा। देखिए एक पेन का कॉस्ट है एक्स रुपीज, तो 37 पेन्स का कॉस्ट कितना हो जाएगा, 37 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 37 एक्स हो जाएगा, है कि नहीं। हम लगाएंगे यहाँ पे यूनिटरी मेथड और उसी से कर रहे हैं, प्लस कर देंगे। 53 पेन्स का, पेंसिल्स का कॉस्ट निकालना है तो वाई रुपीज हमने माना है एक पेंसिल का कॉस्ट, तो 53 पेंसिल का कितना हो जाएगा, 53 इंटू वाई, मल्टीप्लाई कर देते हैं। जैसे मान लीजिए मैं बोला कि दो रुपये में, दो रुपये में एक मिल रहा है क्या पेन, तो बताइए कि 50 पेन कितने मिलेगा। तो पचास, फिफ्टी पेन्स का निकालने के लिए आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 2 से। तो वही बात यहाँ भी कर रहा हूँ, मल्टीप्लाई कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो मतलब कि जनरल यूनिटरी मेथड जो होता है वही अप्लाई यहाँ पे हो रहा है। तो ये बन गया हमारा, ये टोटल कॉस्ट आ गया 37 pencil, pens and 53 pencils का, और ये दिया हुआ है कितना, 320। तो ये हमारा बन गया एक equation, this is first equation. अब हमारा दूसरा जो इक्वेशन बनेगा वो यहाँ से बन जाएगा 53 पेन्स, तो यहाँ पे लिख देंगे 53 X plus thirty seven pencils, thirty seven यहाँ पे लिखेंगे, थर्टी सेवन वाई पेंसिल्स का कॉस्ट इज इक्वल टू कितना दिया हुआ है फोर हंड्रेड। तो हमारे बन जाएंगे दो इक्वेशंस और यही है linear equations in two variables. तो ये हो जाएगा दूसरा इक्वेशन। अब इनको सॉल्व कैसे करेंगे, तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा यूनिक तरीके से सॉल्व होगा। ये थर्टी सेवन यहाँ पे है, थर्टी सेवन यहाँ भी है, फिफ्टी थ्री यहाँ है तो फिफ्टी थ्री यहाँ भी है। इसका मतलब दोनों को ऐड करेंगे तो कुछ सेम वैल्यू आएगा। तो दोनों को ऐड कर दीजिए। दोनों को ऐड करने के लिए क्या करेंगे, नीचे एक लाइन खींच देते हैं और ऐड करते समय साइन चेंज नहीं करते, हम डायरेक्टली ऐड कर देते हैं। तो सेवन और थ्री कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, टेन का zero one one carry over and five three eight और वन नाइन, मतलब नाइन्टी एक्स प्लस यहाँ पे ऐड करने कितना मिलेगा नाइन्टी वाई, ठीक है, इक्वल टू यहाँ पे ऐड करिए मिलेगा आपको जीरो टू और three four seven, seven and twenty. अब यहाँ पर आप एक्स प्लस वाई निकाल सकते हैं क्योंकि दोनों में से नाइन्टी कॉमन लेकर के इधर डिवाइड कर सकते हैं। तो नाइन्टी से डिवाइड कर लेंगे तो मिल जाएगा आपको seven hundred twenty upon ninety, cut जाएगा यहाँ से नाइन एट आ जाएगा यहाँ पे, मीन्स आपका मिल गया पहला ये सिंपल इक्वेशन बन गया और मिल गया आपको इतना बराबर एट, एक्स प्लस वाई बराबर एट। अब क्या करना है कि दोनों को सेपरेट करना है, मतलब फिर हम क्या करेंगे यहाँ पर देखिए थर्टी सेवन एक्स प्लस जो फिफ्टी थ्री वाई है इक्वल टू यहाँ पर है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी और इसके नीचे ये लिखेंगे फिर से fifty three x plus thirty seven y equal to ये हो जाएगा फोर हंड्रेड। करेंगे क्या, अब यहाँ पे सेपरेट करेंगे, मतलब ऊपर वाले में से नीचे वाले को माइनस करेंगे। तो एक बार ऐड किए थे तो ये सिंपल बन गया था, फिर एक बार माइनस करेंगे तो सिंपल फिर से बन जाएगा और फिर उन दोनों को सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। और इसको हम थर्ड मानते हैं, फर्स्ट नहीं बल्कि थर्ड मानते हैं, ठीक है। ये फर्स्ट सेकंड तो है ही। यहाँ पर ऐड करेंगे कितना आएगा सेवन थ्री कितना आ जाएगा जीरो और ये हो जाएगा सॉरी माइनस करेंगे, यहाँ पर माइनस करना है, माइनस करेंगे तो यहाँ माइनस साइन हो जाएगा और ये प्लस है तो यहाँ माइनस हो जाएगा और ये भी माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब ये थर्टी सेवन एक्स में से फिफ्टी थ्री एक्स माइनस करिए तो जानते क्या मिलेगा, माइनस सिक्सटीन एक्स मिलेगा, क्योंकि ये नीचे वाला निगेटिव हो गया ना, तो थर्टी सेवन छोटा है फिफ्टी थ्री से इसलिए निगेटिव होगा, और यहाँ पे ऊपर वाला बड़ा है तो ये प्लस हो जाएगा, plus sixteen y equal to कितना हो जाएगा, यहाँ माइनस करेंगे तो मिलेगा आपको माइनस में एट्टी, क्योंकि थ्री हंड्रेड ट्वेंटी में से यदि माइनस करेंगे फोर हंड्रेड तो निगेटिव में आएगा। यहाँ से आप सिक्सटीन कॉमन ले लेंगे तो मिलेगा हमें, सिक्सटीन कॉमन लेने पे मिलेगा माइनस यहाँ पर एक्स रहेगा plus y equal to minus of eighty, तो ये मिल जाएगा minus x plus y equal to हो जाएगा माइनस एट्टी अपान सिक्सटीन, सिक्सटीन कर जाएगा सिक्सटीन फाइव जाएगा होता है एट्टी, मतलब माइनस फाइव आ जाएगा। मतलब कि अब यहाँ पे minus x plus y equal to minus five आ गया, तो दोनों तरफ क्या करिए माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दीजिए। यदि मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन से तो यहाँ पे एक्स क्या हो जाएगा पॉजिटिव हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा माइनस वाई इक्वल टू इधर भी पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है, अब ये बन गया हमारा फोर्थ इक्वेशन। तो थर्ड और फोर्थ को यदि सॉल्व करेंगे ना, मतलब ऐड करेंगे थर्ड और फोर्थ को, तो हमारा एक पेन का कॉस्ट आ जाएगा, मतलब एक्स की वैल्यू निकल जाएगी। तो अब यहाँ पर हम ऐड कर लेते हैं। तो कैसे करेंगे, एक्स प्लस वाई बराबर पहले लिख लेते हैं, यहाँ पर एट दिया हुआ है, पहला वाला है, और ये आप लिख लीजिए इसके नीचे एक्स माइनस वाई बराबर हो जाएगा फाइव। देखिए मैं समझाने में यहाँ टाइम लग रहा है, लेकिन आप यदि फास्ट करेंगे तो जल्दी कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ऐड करेंगे तो देखिए यहाँ पे साइन चेंज नहीं करेंगे तो यहाँ पे वाई वाई कैंसिल हो जाएगा और एक्स एक्स क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। टू एक्स बराबर मिलेगा एट फाइव थर्टीन, मतलब कि एक्स बराबर मिल गया थर्टीन अपान टू। लेकिन हमें एक पेन का कॉस्ट नहीं निकालना है, एक्स क्या है, एक्स रुपीज जो है एक पेन का कॉस्ट है, हमें निकालना क्या है तो कॉस्ट ऑफ टू पेन्स। तो एक पेन का कॉस्ट यहाँ पे मिल गया थर्टीन अपान टू, तो दो पेन का कॉस्ट कितना होगा, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, मतलब कि टू एक्स निकालना पड़ेगा। तो टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा, थर्टीन अपान टू में दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मतलब दो तो कट जाएगा, मतलब थर्टीन रुपीज़ मिलेगा। तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा थर्टीन रुपीज़, मतलब कि ऑप्शन तीसरा करेक्ट है। देख रहे हैं ये थोड़ा सा आपका टफ क्वेश्चन है क्योंकि आपके लिए आप पढ़े नहीं है ये सब मेथड, लेकिन समझ गए हैं कैसे सॉल्व करेंगे। ओके, अब चलिए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो यहाँ पर देखिए ये ऐसा भी क्वेश्चन आप पढ़े हैं आप, लेकिन जो आप पढ़े हैं उस तरीके से सॉल्व नहीं कर पाएंगे यहाँ पर, ठीक है। मतलब सिंगल वेरिएबल वाले फार्मूले से या सिंगल वेरिएबल वाले कॉन्सेप्ट से ये सॉल्व नहीं हो पाएगा सेकंड क्वेश्चन भी। तो ध्यान दीजिए कैसे सॉल्व करेंगे इसको भी। इसको भी हम क्या करेंगे कि एक्स और वाई मानकर सॉल्व करेंगे इसको भी, ठीक है। तो बोला है कि the sum of a two digit number, बोला है कि अब एक टू डिजिट का नंबर है, जैसे कि thirty two, forty six, fifty eight, है ना। तो टू डिजिट का नंबर है और उसको सम करना है किसमें, उसके जब डिजिट्स को इंटरचेंज कर देते हैं तो यहाँ क्या क्या बोला है the number found by interchanging its digits is one hundred ten. मतलब कि देखिए यहाँ से एक नंबर ये है, टू डिजिट नंबर है, उसके बाद से एक नंबर यहाँ से बनाया है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक। तो ये जो मैंने कवर किया है यहाँ पर जो ब्लॉक बनाया है, ये पहला ब्लॉक है, एक टू डिजिट नंबर है, उसके बाद से यहाँ पर एक नंबर है जो ऐसे बनाया हुआ है, the number found by interchanging its digits. मतलब ये जो पहला नंबर लेंगे उसके डिजिट्स को यदि इंटरचेंज करके बनाएंगे तो उन दोनों को ऐड करेंगे तो मिलेगा आपको एक सौ दस, वन हंड्रेड टेन। ये पहला बात बोल रहा है। अब यहाँ पर आप जो है उस डिजिट को कैसे मानेंगे ये बहुत कठिन हो जाता है, इसीलिए हम यहाँ बताएंगे कैसे मानना है, ठीक है। अब आगे जो बोला है हम आगे का कॉन्सेप्ट तो करेंगे, लेकिन पहले हम यहाँ पर लेट सपोज करेंगे। अब यहाँ कैसे मानेंगे, अब हमें एक मानना पड़ेगा टू डिजिट नंबर। और ये बताइए जब टू डिजिट नंबर मानते हैं तो एक्स वाई ऐसा होता है कोई नंबर, जैसे मान लीजिए ट्वेंटी वन है तो ट्वेंटी वन में क्या है, दो डिजिट्स हैं इसमें, एक टेंस प्लेस का डिजिट होता है और एक होता है वंस प्लेस का। तो इसमें से किसी को मानना पड़ेगा ना कि कौन सा वंस प्लेस का है कौन सा टेंस प्लेस का है। तो यदि एक्स वाई मानते हैं वो नंबर एक्स वाई, तो इसमें मानना पड़ेगा कि एक्स क्या है, टेंस प्लेस का डिजिट है और वाई क्या है, यूनिट्स प्लेस का। तो इसमें मान लेते हैं कि मान लीजिए कि लेट एक्स बी, एक्स जो है यूनिट्स प्लेस का डिजिट है, इसमें शॉर्टकट में मान लेते हैं यूनिट्स प्लेस का डिजिट है, ठीक है।
और y जो है और टेंस प्लेस का डिजिट है। यदि ऐसा हम मान रहे हैं तो हमें लिखना पड़ेगा ऐसे, तो नंबर क्या हो जाएगा, नंबर हो जाएगा हेंस द नंबर इज, जो नंबर हो जाएगी वो हो जाएगी क्या, देखिए ये जो नंबर यदि होता है, यदि आप लेते, देखिए यहाँ पर टेंस प्लेस में क्या है, y है आपने माना है, मतलब कि जो नंबर बनेगा वो बनेगा वाई एक्स, ये यूनिट्स प्लेस हो गया, ये टेंस प्लेस हो गया, ठीक है। अब वाई एक्स को हम लिखते हैं इस तरीके से, ten into Y plus X, है ना, तो इसको भी नंबर हो जाएगा हमारा क्या, ten into Y plus X, मतलब कि हमारा नंबर बन गया टेन वाई प्लस एक्स, ठीक है। अब क्या करना है कि सम कर रहा है, जोड़ना है किसको, the number found by interchanging its digits. अब ये जो नंबर बन गई है इसके डिजिट्स को इंटरचेंज कर दीजिए, मतलब कि एक्स को यहाँ लाइए और वाई को यहाँ लाइए, तो एक और नंबर बन जाएगा। जैसे कि ये वाई एक्स है तो एक्स वाई ला दीजिए, एक्स वाई क्या होगा, हम एक्स वाई को लिखेंगे ये एक्सपेंड करके तो मिलेगा हमें टेन एक्स प्लस वाई, है कि नहीं। तो टेन एक्स प्लस वाई यहाँ पर हम ले लेंगे दूसरा नंबर, तो हेंस द सेकेंड नंबर क्या हो जाएगा, सेकेंड नंबर जो बनेगा वो हो जाएगा टेन एक्स प्लस वाई। अब जो ये दो नंबर बन गए हमारे, ये आप मतलब कि मैं समझाने के लिए इतना नंबर कर दिया, तो इन दोनों को यदि ऐड करेंगे, सम करेंगे, सम सम करने पर क्या मिल रहा है, 110 मिल रहा है, 110 मिल रहा है। दोनों को ऐड करके आप ला दीजिए एक equation, ten x ten Y plus X plus ये वाला ऐड करेंगे तो हो जाएगा ten X plus Y equal to मिल जाएगा वन हंड्रेड टेन। अब थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं, तो टेन वाई और वाई कितना हो जाएगा, इलेवन वाई प्लस एक्स और टेन एक्स कितना हो जाएगा, eleven eleven X, eleven X equal to one hundred ten हो जाएगा यहाँ पे। तो इन दोनों में से कॉमन ले लेंगे इलेवन और डिवाइड कर देंगे तो मिल जाएगा one hundred ten upon eleven, eleven cut जाएगा, मतलब मिल जाएगा टेन। मतलब यहाँ पर मिल गया हमें एक्स प्लस वाई बराबर टेन, इसको मतलब इधर मैं लिख दिया एक्स को और वाई को मैंने इधर लिख दिया, ठीक है। तो एक्स प्लस वाई बराबर मिल गया टेन। अब ये मिल गया हमारा फर्स्ट इक्वेशन। अब सॉल्व करेंगे, देखिए सेकंड इक्वेशन कैसे बनाएंगे। इफ टेन इज सब्ट्रैक्टेड, यदि टेन जो है सब्ट्रैक्ट किया जाता है from the first number, first number क्या है, यही है, ये है आपका फर्स्ट नंबर। तो फर्स्ट नंबर में से टेन जो है सब्ट्रैक्ट किया जा रहा है, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ। तो फर्स्ट नंबर है आपका टेन वाई प्लस एक्स, इसमें से एक नंबर कितना टेन सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, टेन माइनस कर लिए ten. The new number is, तो अब जो नंबर बन रही है मतलब इक्वल टू जो बन रहा है is four more than, four more than मतलब फोर ज़्यादा है, फोर ज़्यादा है फाइव टाइम्स, मतलब पाँच गुने से, पाँच गुने मतलब पाँच से मल्टीप्लाई करना है, किसमें, किसमें करना है, the sum of the digits in the first number. तो फर्स्ट नंबर यही थी, फर्स्ट नंबर जो, फर्स्ट नंबर में जो डिजिट्स हैं मतलब वाई और एक्स, इन दोनों को ऐड करके इन दोनों को ऐड करके फाइव से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये बन जाएगा हमारा इक्वेशन। अब हमें इसको सॉल्व करना पड़ेगा तो मिलेगा हमें ten y plus x minus ten equal to four, four plus five से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो मिलेगा आपको five plus five x plus five y, ठीक है। दोनों में ब्रैकेट में मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ पर देखिए एक्स एक्स को एक साथ करिए और वाई वाई को भी एक साथ करिए, तो टेन वाई में से फाइव वाई माइनस करेंगे, फाइव वाई को ले इधर, मिलेगा आपको फाइव वाई, माइनस कर देंगे। एक्स में क्या करेंगे, फाइव एक्स जाएंगे इधर तो माइनस फोर एक्स बचेगा। क्यों? क्योंकि ये फाइव एक्स है, लेफ्ट में जाएगा तो क्या होगा, निगेटिव हो जाएगा, तो एक्स माइनस फोर एक्स क्या हो जाएगा, माइनस फोर एक्स, ठीक है। अब ये इक्वल टू टेन को ले जाइए राइट साइड में इधर, तो four plus four plus ten कितना हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा। अब यहाँ मिल गया five y minus four x equal to fourteen. अब हमारा पहला जो इक्वेशन बना था वो क्या बना था, ये बना था, मतलब y plus x equal to ten, तो इसके नीचे रख दीजिए। लेकिन अभी यहाँ सॉल्व नहीं कर पाएंगे। देखिए y प्लस एक्स बराबर टेन है और ये क्या है, five y minus four x equal to fourteen है, तो इसमें किसी नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मतलब कि y y को सेम करना पड़ेगा। तो यहाँ फाइव से मल्टीप्लाई कर लीजिए, five y plus five x equal to five one जा फाइव, टेन हो जाएगा, मतलब कि बोथ साइड्स में मल्टीप्लाई कर लेंगे फाइव से तो इतना मिल जाएगा, राइट। अब इस इक्वेशन को इसके नीचे रख करके सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ थोड़ा सा हम इसको ऊपर कर देते हैं ताकि हम सॉल्व कर पाए। ओके, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इस न, इस पूरे इक्वेशन को यहाँ रखिए तो मिलेगा हमें five y plus five x equal to हो जाएगा फिफ्टी। अभी आपको लग रहा होगा बहुत कठिन है ना, देखिए माइनस माइनस और माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पे माइनस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस नाइन एक्स हो जाएगा इक्वल टू ये कितना हो जाएगा, माइनस करेंगे तो मिलेगा थर्टी सिक्स, माइनस में आएगा तो माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा और एक्स बराबर मिलेगा नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, मतलब फोर आएगा। अब x बराबर फोर आ गया तो y बराबर क्या आएगा, तो x फोर हो गया तो यहाँ से निकाल लेंगे, देखिए यहाँ पर इस इक्वेशन में रख लेंगे, इस इक्वेशन में, और यही इक्वेशन जो पहले वाला है तो यहाँ पर रखेंगे x बराबर फोर, तो फोर प्लस वाई बराबर मिलेगा टेन और y बराबर मिल जाएगा सिक्स, ठीक है। अब हमें मिल गया x बराबर फोर और y बराबर क्या मिलेगा सिक्स। तो पूछा क्या है, पूछा है द फर्स्ट नंबर इज, तो फर्स्ट नंबर क्या होगा, फर्स्ट नंबर क्या था, यही जो ये, ये जो था वही फर्स्ट नंबर है, ये वाला टेन वाई प्लस एक्स, यहाँ पे वही हम करेंगे, यहाँ पे ten into y plus x means four, means मिल जाएगा सिक्सटी फोर, मतलब कि सिक्सटी फोर आपका आंसर होगा। यदि आप यही वाला नंबर नहीं निकालेंगे तो फोर्टी सिक्स भी दिया हुआ है, तो फोर्टी सिक्स भी आ सकता था, है ना, लेकिन फोर्टी सिक्स होगा नहीं, आपको फोर्टी सिक्स सिक्सटी फोर आंसर होगा। तो होप कि आपको दोनों समझ में आ गया होगा। और ये क्वेश्चन टफेस्ट क्वेश्चन थे जो पूछे गए थे ट्वेंटी नाइनटीन में, ये CHS के एंट्रेंस में पूछा था, जो कि class 9th में जो पढ़ेंगे आप तभी सॉल्व कर पाएंगे इस क्वेश्चन को। तो खैर यदि आप जानना चाहते हैं सॉल्यूशन तो मैंने बता दिया, तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर करिएगा, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट में जरूर लिखिएगा। Thank you so much, bye.